ओके भाईयो और बेहनो इस वीडियो में मैं शोकेस करूंगा सूपर यूमन फाइटिंग स्टाइल एंड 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 मिड़नाइट ब्लेड सो पहले आते हैं स्टोरी पे अगर तुम लोग को याद हो तो मैं शाक मैं खराटे यूस कर रहा था जो बहुत अच्छा फाइटिंग स्टाइल है बट सूपर यूमन भी ट्राइ करना था सो इसलिए बाइद वे हमने जितने भी फाइटिंग स्टाइल्स थे फर्स्ट सी में सारे के सारे फाइटिंग स्टाइल्स के 300 प्लस मास्ट्री कर दिया है तो भाई उसको आपन स्किप करते हैं अगर मैं उसको इसमें डालूँगा तो फोकट ऐसे होगा कि वीडियो लेंद सबसे पहले मैं निकल गया स्नो माउंटन जहां हमारा सूपर यूमन मिलता है और यह देखो कहां एंपीसी मिलेगा अब मैं तुम लोग को सूपर यूमन के सारे मूब्स दिखाता हूँ कैसे क्या होता है और मैं तुम लोग को बताऊंगा कि वाई मेरे हिसाब से अपतलग मैंने जितने फाइटिंग इसमें कौन सा फाइटिंग स्टैल में को लाइक बेश्ट लगता है वो भी मैं तुम लोगों बताऊंगा ज़रूर देखना आप मेरे पास दोनों भी है यह मिड़नाइट ब्लेड है तुम लोगों दिखानी होगा हां यह देखो मिड़नाइट ब्लेड और इसका माश्ट्री है नहीं तो इसको आपन बाद में चेंज करेंगे किसी और वीडियो के दिन आपन उसको देखेंगे तो सबसे पहले आपन इसके एमवन पर आते जो भाई एमवन देखो तुम लोग इसका इससे ज्यादा फास्ट मेको मेरे ख्याल से शाक मैन खराटे जरूर फास्ट है इस इस तील भाई वो ज्यादा टाइम लेता रिकावर करने के लिए यह यह देखो गतर भाई पर रुक जाता है यह ठोर करने के लिए टाइम लेता है तो यह एक क्लाइक में चोटा सा डिफॉल्ट लगा है इसका आगे मैं और भी तुम लोगों चीज़े बता देता हो और यह नहीं stealth me recostर फार शुरी को आपनी तो हाज अनलोक रते तो यह तुम लोगोराने वॉन 11 10 पर मतलब 110 लेवल तो नहीं जाथा क्या समझ नहीं आया इह पास और यह दिया उसने बट ज्यादा डैमेज नहीं दिया है मैं यह इतना पता नहीं थंडर क्लैप जो है वह एग्जाक्ली काम कैसे आता है तो अगर तुम लोग को पता है तो तुम लोग बता सकते हों कि तुम लोग प्रोज हो और तुम लोग से लेना मतलब ऐसा है कि भाई रोज से लेना मतलब वह अच्छी बात होती है तो जरूर बताना अब इसका क्योंकि हेल्थ बहुत कम हो चुका है अपन इस पर आ जाते हैं तो लास्ट आल आपना जो एक है के वह अपना माश्ट्री 330 ब यह यह भी एकदम ख्लोज रेंज अटेक है और फिर यह दूर फिक के मारता है इतनी दूर पेक के मारता है मैं तुम लोग को डिश्टेंस तो नहीं दिखा सकता रूखो अगर कोई आप एंपीसी मिले मुझे जो डिश्टेंस कवर कर सकता हां इसको अगर मैं यह एंगल से म पैक वाले अटक है बस फर्स्ट वाला जो है यह पकड़के रखने वाला अटक सेकेंड सी में तुम लोग मिलेगा और ज्यादा लोग यूज करते हैं सेकेंड सी में इसको तो हां मेरे हिसाब से बाई इतना में को कुछ अच्छा लगा निये सूपर यूमन मेरे हिसाब से ना उतना अच्छा नहीं है मैं अगर इसको कुछ रेटिंग देने जाओ 5 आउट अफ तो भाई 3 दूँगा क्योंकि लाइक फर्स्ट तो भाई इसका M1 जो है वह बहुत ज्यादा स्लो है सेकेंडली भाई इसका कॉन करर गन थंडर क्लैब जो वह नॉक बैक अटक से कॉन क अब से मेरा पर्सनल ओपीनियन बता रहा हूं तुम लोगों किसी को पसंद आ सकता है किसी को नहीं मेरा पर्सनल ओपीनियन तो यह है कि मुझे पसंद नहीं मुझे सूपर यूमन से ज़्यादा शाक मैन खराटे पसंद आया अब आते हैं अपन मिड़नाइट ब्लेड पे जिसके effects मुझे personally बहुत ज्यादा पसंद है सबसे पहले आपन आते हैं इसको कैसे बाइ करते हैं यह तुम लोग को मिलेगा कर्ष्ट शिप पे अब आते हैं इसके showcase पे कुछ लोग इसको रेंगोकु से compare करते हैं तो तुम लोग में को पहले जो लोग दोनों भी use कर चुके है वह लोग में को जरूर बताना कमेंट्स में कि यह दोनों में से बैटर कुंसा रेंगोकु better है या मिड्नाइट ब्लेड बैटर है तुम लोग कमेंट्स में जरूर बताना में क्योंकि लाइक प्यूचर में जब मैं कॉम्बो जूज करूंगा या फिर मतलब कोई स्वार को रखूंगा तभी में को जानना है यार कि इन दोनों में से कौन सा बैटर है लाइक किसी दिन में कंपेर इस वीडियो लाने वाला तो हां तुम लोग में को कमेंट्स में जरूर बताना अभी के लिए इसके मूव्स पर आ जाते हैं अब अब आ जाते हैं मिड्नाइट ब्ले तो गड़ा भाई क्या ही मारता है यह बंदा वह पीछे पेड़ भी सब काट दिया और इसका और ऐक चीज अगर मैं तुम लोगों को बताओ यह एंपीजी की तर इसको अपन साथ में लिगे जाते हैं तो आजा मेरे साथ मेरे साथ मेरे साथ में स्टैट स्टैट स्पंज व एक साथ में दो तीन लोगों को भी मार लेता है यह बड़ उसके रेंज में आना चाहिए ऐसे तो एक काम करते है यह बंदे से थोड़ा दूर हो जाते बंदा पागल हो गया है फर्स्ट आलय टैक जो है वो मश्ट उसके एफेक्स बहुत अच्छे लगते मैं को मैं इस एफेक्स अच्छे लगते करके मैं यूस खर रहा हूं इसको मतलब रखाया है मैंने और जाधा कुछ में को इसका इतना पसंद आया और यह वाला मूब जो इसके लिए बहुत मैंनत क अब आना जाते हैं इक क्रिश्ट दैश के ओपर जो आइश एक आते जो अपने सेवर सेबर स वार्ड जो है उसका फर्ष्ट वाला मूव कैसे होता है और अधरी तो लाइक एकदम मस्त अटाइक के यह भी है जो अपने के लिए अग्णृ ना ना सलसकरित समय करें ना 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 नीचे नहीं जाना है यह तो फोह यह फिसकर एफेक्स इतने ज्यादा पसंद देना मैं को मैं इसके एफेक्स के लिए ही मैं इसको पांच पॉइंट दे दूँगा इसके एफेक्स जो है वह बहुत ज्यादा अच्छे लगते में और एक चीज़ इसका बक्वास जो है वह इसका M1 है अगर मैं तुम लोगों को सेबर का M1 दिखाओ यह देखो सेबर का M1 फास्ट है थोड़ा थोड़ा वैसे हां मैं और एक चीज तुम लोगो बता दू जज करने मतलग जाना क्योंकि बाई मैं बूदा यूजर हूँ मैं मिडनाइट ले र खराटे लेने वाला हूँ कि शाकमान खराटे में को पसंद था यह सूपर यूमन उतना पसंद नहीं है मुझे सो हां यह वीडियो को यही पर वाइंड अप करते मैं तुम लोगों के शोकेस बता दिये है अगर तुम लोगों को पसंद आया यह वीडियो लाइक मारो चैनल दिसे में को कमेंट में बताना और यह यामी आ चुका है सो हां यह वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक मारो चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब मारो मैं तुम लोगों मिलता हो नेक्स्ट वीडियो के अंदर अंटिल देन बाइबाइबाइबाइबाइबाइबाइ वीडियो